गुड मॉर्निंग एवरीवन ये हमारी होमवर्क शीट थर्टीन हमारी क्लास है UKG और आज हमारी डेट है एटीन मई टू थाउजेंड ट्वेंटी और आज हमारा डे है मंडे और आज हम सब्जेक्ट करेंगे English. तो हमारा जो English में है, हमने जैसे पिछले वीक किया था वोवल साउंड तो वोवल साउंड में हमने ये प, ये सारे वोवल साउंड ए के पढ़ लिए थे, जैसे far, bar, jar, pat, bat, fat, ऐसे करके हमने साउंड ऑफ ए पढ़ लिए थे। उसके बाद हमने किया था कुछ पिक्चर्स देख के उनके नाम पे टिक लगाया था, कुछ मैचिंग किए थे, कुछ क्रॉस और वर्ड्स किए थे। तो आज हम क्या कर रहे हैं, राइट इन करेक्ट ऑर्डर। आज हमने क्या करना है कि जैसे ये हमारे पास कैट है, तो मैंने देख, आप देख रहे होगे इसमें कि मैंने ये कैट की स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, तो आपको क्या करना है, सी ए टी कैट। तो ये हमारा, हमने इसी में से ढूंढा कि सी ए टी कैट बनता है, तो हमने क्या लिखा, कैट। ऐसी ये है लेड, तो आपको देखना है कि लेड की स्पेलिंग क्या होगी। उसके बाद मैन, मैन की स्पेलिंग जो होगी वो आपको यहाँ लिखनी है। उसके बाद क्या है, write the words that rhymes. हमारे राइमिंग वर्ड्स है ये, जैसे बैट, रैट, कैट, मैट। तो आपको इसमें दिख रहा होगा कि bat, B A T bat, तो पीछे क्या आ रहा है, A T. Rat, R A T, पीछ, रैट, तो रैट में भी पीछे हमारे वर्ड्स आ रहे हैं ए टी। तो ऐसे ही आपको क्या करना है, मैड, तो मैड में क्या आएगा, एम ए डी मैड, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एस ए डी सैड, तो उसका क्या होगा, ए डी पीछे आ जाएगा। ऐसे ही उसके बाद हमारे आएंगे अब वोवेल्स साउंड ई। तो जो वोवेल साउंड ई है, वोवेल साउंड जो ई है, तो आज हम वो पढ़ेंगे। तो हमें ये क्या करना है, इसको पढ़ना है और इसको लिखना भी है। तो जैसे हमने वोवेल साउंड ए में पढ़ा था, तो हमने पीछे के वर्ड्स कुछ लिखे थे और आगे हमने दूसरा कॉन्सोनेंट्स चेंज किया था। तो ई डी लिखा है, तो यहाँ पे क्या लिखा है, B E D bed, R E D red, F E D fed, W E D wed, L E D led. अब यहाँ पे क्या है, ई एन वाले हैं, तो ई एन वाले में कैसे पढ़ेंगे, M E N man, H E N hen, P E N pen, T E N ten, F E N fan.
अब क्या है पीछे? ई जी वाले। तो इसको कैसे पढ़ेंगे? B E G beg, L E G leg, P E G peg, S E G seg, K E G keg. उसके बाद है ई टी वाले। तो इसको कैसे पढ़ेंगे? M E T met, L E T let, G E T get, B E T bet, W E T wet. उसके बाद है ई ए वाले, P E A P, S E A C, T E A T, L E A Lee, Y E A ये। उसके बाद है हमारे पास एक क्वेश्चन है, look say tick and write the correct words. तो आपको क्या करना है, जैसे ये मैंने कप बनाया और थोड़ी सी ऊपर भाप जैसे निकलती है वो किया है, तो ये क्या हो गया हमारे अंदर क्या है, टी है, इसमें क्या है, टी। तो हम क्या करेंगे, किस पे निशान लगाएंगे हम, टी पे। तो ये हो गया। उसके बाद ये हमारा है केग, तो आप इसमें ढूंढना केग कहाँ लिखा है। ये हमारा है पेग, पेग जहाँ लिखा है आपको वहाँ पे टिक करना है। वैसे ही आपको ये पूरा कंप्लीट करना है। Thank you.